गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का अपना लेसन करेंगे आज, जिसको हमने दो भागों में डिवाइड किया है। तो आज हम जो हमारा फ़र्स्ट भाग है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का, इसके अंदर हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या है, इसका अर्थ, इतिहास, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के हमारे महत्वपूर्ण पक्ष और व्यापार संतुलन और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रकार के बारे में आज हम इस व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भाग एक के अंदर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि व्यापार की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय और व्यापार, तो सबसे पहले हम व्यापार देखते हैं। व्यापार एक हमारा टर्शरी एक्टिविटी है, जैसे हमने पढ़ी थी प्राइमरी, सेकेंडरी और तृतीयक, यानी कि टर्शरी। तो व्यापार हमारा कौन सी क्रियाकलाप के अंदर आता है? हमारा टर्शरी क्रियाकलाप के अंदर आता है। तो अगर हम व्यापार का अर्थ देखें तो व्यापार के अंदर हम वस्तुओं का लेन देन करते हैं, वस्तुओं और वस्तुओं के साथ हम सेवाओं का और अपनी इच्छा के साथ हम जब वस्तुओं का आदान प्रदान कर रहे हैं तो हम उसको व्यापार कर रहे हैं। तो जो ये आदान प्रदान है बच्चों, वो दो पक्षों के अंदर किया जाता है, इसलिए हम कहते हैं कि व्यापार के अंदर दो पक्ष होते हैं, जिसमें एक बेचने वाला यानी कि विक्रेता होता है और दूसरा उसको खरीदने वाला यानी कि उपभोक्ता होता है, जो उसका इस्तेमाल करता है। अगर हम व्यापार को देखें तो व्यापार को हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी विभाजित कर सकते हैं, जिसके अंदर राष्ट्रीय जो व्यापार होता है वो देश की सीमाओं के अंदर किया जाता है। जैसे कि अगर हम भारत देश की बात करते हैं तो विभिन्न राज्यों के बीच जो व्यापार किया जा रहा है उसको हम राष्ट्रीय व्यापार का नाम देंगे। उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का अर्थ है कि विभिन्न देशों के बीच, यानी कि एक देश और दूसरा देश, वो की सीमाओं के आर पार जो व्यापार किया जाता है, विभिन्न देशों के बीच में जो व्यापार किया जाता है, वस्तुओं और सेवाओं का जो आदान प्रदान किया जाता है, उसको हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को, अगर हम देख रहे हैं, जैसा कि हम समझ चुके हैं कि व्यापार क्या हुआ है, अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय और व्यापार की। हमने देखा दो स्तर पे किया जा सकता है, राष्ट्रीय स्तर पे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। तो वस्तुओं और जो सेवाओं का आयात निर्यात अगर अंतर्राष्ट्रीय या विभिन्न देशों के बीच में किया जा रहा है, उसको हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कह रहे हैं। और हम अगर इसकी ज़रूरत समझें तो कोई देश क्यों व्यापार करेगा, उस देश को व्यापार करने की क्या आवश्यकता होती है। हम मानते हैं कि कोई भी देश में सभी जो संसाधन हैं उपलब्ध नहीं हो सकते, अर्थात तो वो अपने आप में आत्मनिर्भर नहीं हो सकता, क्योंकि वो सभी वस्तुओं का उत्पादन अपने देश में नहीं कर सकता, सभी सुविधाएँ वहाँ पे उपलब्ध नहीं होती। तो इसको अपनी ज़रूरत की वस्तुओं को अगर ज़्यादा है, अगर उत्पादन ज़्यादा हो रहा है तो वो उन वस्तुओं को दूसरे देशों को बेच सकता है, उसका निर्यात कर सकता है और इसके अलावा अगर उसके पास किसी ये कोई सामान अगर नहीं है या कोई वस्तु उसको नहीं मिल पाती तो वो उन वस्तुओं को मंगवा सकता है, अर्थात हमारा क्या कर सकता है वो उसको आयात कर सकता है। तो यही है जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का अगर हम आ, कहें कि किन किस आधार पे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार हो रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि अधिकता वस्तुओं की और वस्तुओं की कमी, यानी कि अगर अधिकता है तो वो उन वस्तुओं को बेच देता है या उनका निर्यात कर देता है, और अगर उसके पास किसी वस्तु या सेवा की कमी है तो वो दूसरे देशों से उसको मंगवा सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का महत्व। महत्व अगर हम देखते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को हम बैरोमीटर मानते हैं, जिससे हम ये मापा जाता है कि किस देश का कितना व्यापार हुआ है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में उसका कितना प्रतिशत है, कितना वो शेयर कर रहा है। तो इसके आधार पर हम कहते हैं कि कोई देश कितना डेवलप्ड है। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं व्यापार के लिए विभिन्न सांस्कृतिक समुदाय आपस में आ, पास आ रहे हैं और एक दूसरे की तकनीकों को अपना रहे हैं और दूसरी सभ्यताएँ भी पास आ रही हैं। ये सिर्फ एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की वजह से ही संभव हो पाया है। इसके अलावा हम देखते हैं कि नकदी फसलों की जो खेती है और खेती का विशिष्टीकरण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की ही देन है। जैसे अमेरिका से हम गेहूँ के आयात करते हैं और है ना कांग्रेस घास भारत में है, अब वो आके यहाँ पे फैल गई। अमेरिका का जो गेहूँ है या फिर कांग्रेस घास है वो भारत में आई है। अगर हम देखते हैं तो व्यापार में बाज़ार और कच्चे माल की तलाश के लिए अनेक जल और स्थल मार्गों का आविष्कार हुआ है। इसी व्यापार की वजह से अमेरिका नई दुनिया की खोज हुई थी और हम देखें तो पुर्तगाली भी आशांतरित रास्ते की खोज करके हमारे केरल के कालीकट तट पर आए थे। वो व्यापार करने के ही मकसद से आए थे। इसी प्रकार विभिन्न जगहों की, विभिन्न मार्गों की इसी प्रकार समय समय के साथ खोज होती रही है। तो हम देख सकते हैं, हमने पढ़ भी लिया है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या होता है। हाँ, विभिन्न वस्तुओं के बीच वस्तु और सेवाओं के आयात निर्यात को हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। और ये बता चुके हैं हम पहले ही कि जो वस्तुएँ अधिक मात्रा में होती हैं हम उनको निर्यात करते हैं और कम वस्तुओं का हम जो हमारे देश में कम होंगी हम उन वस्तुओं को मंगवा सकते हैं। अगर हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के इतिहास की अगर हम बात करें तो जो अगर देखें कि पुराने समय से ही व्यापार किसी न किसी रूप में चला आ रहा है। पहले परिवहन के साधन बहुत सीमित थे, इसलिए वस्तुओं का अगर हम लंबी दूरियों तक किसी वस्तु का आयात निर्यात कर रहे हैं तो हमारा जो ले जाने और लाने का समय है या परिवहन का जो टाइम होता था वो सबसे ज़्यादा जोखिम भरा होता था। और दूसरा ये था कि वस्तुओं की जो मांग है वो बहुत कम होती थी और यातायात और संचार के साधन विकसित नहीं थे, तो तब लोग क्या करते थे, सब अपने जो भी पैसे हैं उनको सिर्फ भोजन और वस्त्रों पर ही खर्च करते थे। जो अगर कोई है, जो धनी लोग हैं वही ऐसा जीवन शैली जीते थे जिनमें जो विलासिता की वस्तुएँ हैं, आभूषण हैं, महँगे गहने हैं और स्वास्थ्य बढ़ाने वाले टॉपिक हैं इत्यादि, इनका व्यापार भी आरंभ हुआ था। अगर हम लंबी दूरी की अगर हम बात करते हैं तो रोम और चीन के बीच में 6000 किलोमीटर लंबा जो मार्ग था जो रोम और चीन को जोड़ता था, इसको रेशम मार्ग का नाम दिया गया है और यहाँ से रेशम का व्यापार होता था और बहुमूल्य धातु या महँगी वस्तुओं का भी व्यापार होता था। जब रोमन साम्राज्य टूट गया बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में, तो यूरोपीय जो व्यापार है उसमें वृद्धि हुई और समुद्र के रास्ते जो युद्धपोतों का जब विकास हो गया, नौकाएँ आ चुकी हैं, तो यूरोप और एशिया के बीच में व्यापार बढ़ा है। और इसी के बाद हमें नई दुनिया यानी कि अमेरिका की खोज हुई है और उसके बाद हमने आशांतरीप के रास्ते पुर्तगाली वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे में भारत आए और भारत के साथ व्यापार समुद्री मार्ग से होने लगा है। फिर उसके बाद अगर हम देखते हैं तो एक दास व्यापार, एक नया स्वरूप आया व्यापार का, जिसको हम दास व्यापार कहते थे। तो दास व्यापार के अंदर जो अमेरिका की खोज हो चुकी थी, तो पुर्तगाली, डच, स्पेनिश और अंग्रेज़ थे, वो अफ्रीका के आदिवासियों को पकड़ के और अपने नई दुनिया यानी कि अमेरिका में स्थित जो बागान है वहाँ पे मजदूरी कराने के लिए उन दासों को भेजा जाता था। और वो दास, ये जो दास व्यापार है करीब करीब 200 सालों तक चलता रहा। लेकिन इसके बाद में सत्रह सौ बानवे में डेनमार्क में और 1807 में ब्रिटेन में, 1808 में संयुक्त राज्य अमेरिका में दास व्यापार पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगर हम इसके बाद में देखें तो इसके अगर हम वस्तुओं की बात करें तो वस्तुओं की अगर हम बात करते हैं तो शुरू में हम जो वस्तुएँ हैं, कैसी वस्तुएँ हम आयात निर्यात करते थे, तो बच्चों सबसे पहले हमारी जो अर्थव्यवस्था थी वो प्राथमिक अवस्था में थी, तो उस समय प्राथमिक वस्तुओं का आदान प्रदान किया जाता था। और अगर हम आज के समय में देखें तो प्राथमिक कच्चे माल की जगह विनिर्मित वस्तुओं का आयात निर्यात बढ़ गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के आधार देख लेते हैं। तो सबसे पहला है हमारा प्राकृतिक संसाधनों में भिन्नता। तो हम देख पा रहे हैं, हम देख सकते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का वितरण सभी देशों में एक समान नहीं पाया जाता और ये भूगर्भिक संरचना के आधार पर, उच्चावच के आधार पर, खनिज के आधार पर और जलवायु के आधार पर होता है। अगर हम भूगर्भिक संरचना की बात करते हैं तो हमें पता है कि किसी भी देश की भूगर्भिक संरचना एक समान नहीं हो सकती है, तो वहाँ पे अलग-अलग भूगर्भिक संरचना पाई जाती है और उसी के आधार पर वहाँ पे कोई भी खनिज संसाधन उपलब्ध होता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं उच्चावच की, तो भूपृष्ठीय जो विभिन्नताएँ होती हैं, वहाँ पे पशुएँ अलग अलग प्रकार के होते हैं और वन्य जीव भी हमारे अलग अलग तरह के पाए जाते हैं। मैदानी भागों में अलग तरह के, निम्न भूमियों पे अलग तरह के, पर्वत पठार पे अलग तरह के। तो वहाँ पे जिस तरह का उच्चावच होता है तो उसी तरह की वहाँ पे पर्यावरण मिलता है। और इसी तरह अगर हम खनिज की बात करते हैं तो खनिजों की उपलब्धता भी अलग अलग है। जहाँ पे कई देश ऐसे हैं जहाँ पे किसी प्रकार का खनिज नहीं पाया जाता तो वो दूसरे देशों से उनको मंगवाते हैं, या फिर किसी देश में विशेष, जैसे सऊदी अरब में तेल, भारत में लौह अयस्क और चीन में कोयला होता है। तो इस तरह से कोई विशेष देश में कोई विशेष प्रकार का खनिज उपलब्ध होता है। जलवायु की बात कर लेते हैं तो उष्णकटिबंध है, शीतोष्ण कटिबंध है, तो यहाँ पे विभिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं और वहाँ पे दूसरे प्रकार की फसलों को वहाँ पे हमें मंगवाना पड़ता है। अगर हम बात करते हैं जनसंख्या कारक की, तो जनसंख्या कारक में भी दो महत्वपूर्ण तत्व हैं, सांस्कृतिक विकास और जनसंख्या का आकार। जनसंख्या का आकार, अगर किसी देश में संसाधन उपलब्ध है लेकिन जनसंख्या बहुत अधिक मात्रा में आ, मिलती है तो वहाँ पे उनको अन्य संसा, संसाधनों की कम कमी होती है और वो दूसरे देशों से आ, उन आ, संसाधनों को मंगवाते हैं या फिर हम कह सकते हैं आयात करते हैं। सांस्कृतिक विकास में हम देखते हैं कि विभिन्न देशों में हर देश की अपनी एक सांस्कृतिक विशिष्टता होती है और हस्तशिल्प विकसित होते हैं। जैसे भारत में हम देखते हैं रेशमी साड़ी है, जापान के खिलौने हैं, ईरान की कालीन, स्विट्ज़रलैंड की चॉकलेट है, ढाका की मलमल है और इस तरह चीनी जो बर्तन है चाइना के, और इस तरह की जो कारीगरी होती है इनकी व्यापार में बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, मांग होती है। अगला हम करते हैं आर्थिक विकास की प्रावस्था। जो आर्थिक विकास की प्रावस्था है इसमें अगर हम अवस्थाओं के अनुसार देखें, जैसे प्रथम अवस्था है, द्वितीय अवस्था है आर्थिक विकास की, तो जैसे प्रथम अवस्था होती है उसको हम पिछड़ी हुई अर्थव्यवस्था होती है, उसमें किस प्रकार की, उसमें प्राथमिक उत्पादों का आयात निर्यात किया जाता है। और जैसे ही हम देखते हैं जैसे जैसे वो विकसित होती जाती है अर्थव्यवस्था, वहाँ पे जो व्यापार है वो उनकी जो व्यापार की जाने वाली वस्तुएँ हैं वो भी बदल जाती हैं। फिर इसके बाद हम देखते हैं विदेशी निवेश की सीमा है। अनेक विकासशील जो देश होते हैं उनके पास इतनी पूंजी ही उपलब्ध नहीं होती है कि वो बड़े उद्योगों को लगा पाए। तो ऐसे राष्ट्र जो हैं वो विकसित जो देश हैं उनके साथ योजना बना के विदेशी जो निवेश है उससे वो अपना जो बाज़ार तलाशने के लिए विकासशील देशों में आते हैं और वहाँ पे वो पूंजी को लगाते हैं। उसके बाद अगर हम देखें परिवहन और संचार प्रणाली, बच्चों व्यापार करने के लिए अगर हम देखें तो सबसे महत्वपूर्ण है जो हमारा है वो परिवहन और संचार प्रणाली ही विकसित होनी चाहिए।
अगर हमारे जो जल्दी ख़राब होने वाले पदार्थ हैं उनके लिए प्रिजर्वेशन होना चाहिए, रेफ्रिजरेशन की व्यवस्था होनी चाहिए। और जो हमारे उच्च मूल्य की वस्तुएँ हैं जैसे रेशम है, हीरा है, इनके लिए लंबी दूरी का जो परिवहन है वो हमारे अगर देखें तो एयर के वायु परिवहन के माध्यम से किया जाता रहा है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं व्यापार नीति की। अगर हम व्यापार नीति को अगर देखते हैं तो मुक्त व्यापार नीति है जो विदेशी व्यापार पनपता है, क्योंकि इसमें जो टैक्स होता है वो बिल्कुल कम होता है। उसमें नियंत्रण की हम अगर हमें व्यापार पर नियंत्रण लगाना है किसी के तो हम लोगों को अपना जो कर है वो उसको बढ़ा देते हैं। और अगर हमें भविष्य के लिए देखना है कि हमें अपने संसाधनों को बचा कर रखना है तो विदेशों से भी सस्ती दरों पर हम आयात करके वर्तमान में अपना काम चलाते रहते हैं। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय देश इस नीति का पालन कर रहे हैं, वो अपने संसाधनों को बचा रहे हैं और दूसरे देशों से आ, आ, अपनी प्रशुल्क जो दरें हैं मुक्त नीति अपनाने की वजह से दूसरे देशों से उनको आसानी से वही संसाधन उपलब्ध हो पा रहे हैं। फिर इसके बाद हम बात करते हैं बदलते राजनीतिक संबंध। अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी विदेशी व्यापार की मात्रा और दिशा को प्रभावित करते हैं। जैसे हम देख पा रहे हैं मार्च 2000 में अमेरिका राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने जब से भारत यात्रा से भारतीयों की अर्थव्यवस्था पर लगे प्रतिबंधों को हटाया है और भारत का जो IT का है उससे जुड़ा व्यापार को बढ़ावा मिल गया। इसी तरह भारत के साथ एक पड़ोसी देश है, उसके साथ हमारे राजनीतिक संबंध अच्छे नहीं है, तो इसलिए हमारे उनके साथ व्यापार भी हमारा अधिक नहीं हो पाता है। फिर इसके बाद अगर हम बात करते हैं शांति और राजनीतिक स्थिरता की, अगर हम बात करते हैं वस्तु और सेवाओं के लिए हमारे शांति और स्थिरता का होना आवश्यक है। हम देख पा रहे हैं टाइम टाइम पे हमने देखा सद्दाम हुसैन थे, ओबामा बिन लादेन के कारण पेट्रोल के मूल्यों में उतार चढ़ाव हुआ था। इसी तरह हम अगर देखें ईरान कुवैत का युद्ध हुआ था तो पेट्रोल की कीमतों में काफ़ी उतार चढ़ाव हुआ है। उचित मूल्य की अगर बात करते हैं तो व्यापार की वृद्धि के लिए सबसे मेन बात है कि उत्पादक देशों को उनके उत्पाद का उचित मूल्य मिलना चाहिए। अगर उत्पादन स्तर में गिरावट को रोकना है और उचित मूल्य बनाए रखना इसके लिए काफ़ी आवश्यक है। इसके बाद हम देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्वपूर्ण पक्ष। तीन पक्ष होते हैं। एक तो होता है व्यापार का परिमाण। व्यापार का परिमाण का मतलब है कि व्यापार की गई वस्तुओं के वास्तविक तोल को व्यापार का परिमाण कहते हैं। वैसे तो मूल्य का हम सही सही ज्ञान नहीं हो पाता, ना ही व्यापारिक सेवाओं के तोल में मापा जा सकता, इसलिए व्यापार की गई कुल वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य को व्यापार के परिमाण के रूप में जाना जाता है। तो हम देख सकते हैं इसमें क्या क्या है। उत्पादित पदार्थ हैं, सेवाओं की प्रकृति, द्विपक्षीय संधियाँ, व्यापारिक निषेधों के ऊपर ही हमारा व्यापार का परिणाम, हमारा परिमाण उपलब्ध निर्भर करता है। फिर इसके बाद हम ये देख पा रहे हैं आयात और निर्यात है।
उन्नीस सौ पचपन, पैंसठ, पिचहत्तर, पिचासी, पचानवे, दो हज़ार आठ। अगर हम इसमें कुल व्यापारिक माल निर्यात और कुल व्यापारिक माल आयात दिखाया गया है। अगर हम इसको, अगर हमने देखा है तो उन्नीस सौ पचानवे में कुल जो हमारा व्यापारिक माल है आयात हमारा अधिक रहा है। उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर भी हमारा आयात अधिक रहा है। उन्नीस सौ पचहत्तर में भी हमारा आयात, इसी तरह उन्नीस सौ पचानवे है, उन्नीस सौ पिचासी पचानवे हो गया, फिर उसके बाद हमारा दो हज़ार आठ लगभग हमारा हमेशा ही आयात हमने अधिक, अगर परिमाण देखें तो आयात का ही परि, परिमाण हमारा अधिक है। फिर इसके बाद हम देखते हैं व्यापार का संयोजन। व्यापार का संयोजन क्या होता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में जगह पाने वाली जो वस्तुएँ हैं और सेवाओं के प्रकार भी बदलते रहते हैं। जैसे अभी हमने बात की थी कि पहले प्राथमिक उत्पादों की प्रधानता थी, लेकिन बीसवीं सदी के बाद विनिर्मित वस्तुओं ने प्रमुखता प्राप्त कर ली है और विनिर्माण क्षेत्र का आधिपत्य हो गया है। सेवा क्षेत्र है जिसमें परिवहन और अन्य व्यावसायिक सेवाएँ शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में वृद्धि की प्रवृत्ति को दिखाते हैं और पेट्रोलियम आजकल एक महत्वपूर्ण स्थान बना के रखा गया है। तो अगर हम विश्व व्यापार संगठन की रिपोर्ट है 2002 के, इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें कि हमारा वस्तुओं और सेवाओं का, तो हमारे अगर 1980 से लेके 2000 तक देखें तो हमारा जब जहाँ सेवाएँ बहुत ही कम थी, अब धीरे धीरे सेवाएँ हमारी बढ़ती जा रही हैं, साथ में वस्तुओं का भी हमारा जो संयोजन है ये हमारा अधिक होता जा रहा है। इसके बाद हम इस चार्ट में हम देख सकते हैं कि क्या-क्या हमारे हैं। अगर हम देखें मशीनरी और परिवहन हमारा जो उपकरण है वो हमारे कितनी मात्रा में है, ईंधन और खदान उससे कम है। अगर हम वस्त्र और कपड़ों की बात करते हैं तो इनका अगर हम देखें तो ये हम काफ़ी कम मात्रा में कंपैरेटिव टू मशीनरी और परिवहन उपकरण। फिर इसके बाद हम बात करते हैं व्यापार की दिशा की, कि हम पहले व्यापार किस दिशा में करते थे। तो हमारा जो अठारहवीं शताब्दी का व्यापार व्यापार था वो हमारा यूरोप को भेजते थे और यूरोप हमें विनिर्मित वस्तुएँ निर्यात करता था। उन्नीसवीं सदी में हमारी व्यापार की दिशा बदल गई और यूरोप से विनिर्मित माल तीन महाद्वीपों पर जाने लगा है, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की ओर। बदले में ये महाद्वीप कच्चे माल यूरोप को भेजते हैं और खाद्य पदार्थ। बीसवीं सदी में औद्योगिक वस्तुओं का अधिकांश व्यापार यूरोप और अमेरिका के बीच में होने लगा है और अब बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में यूरोप का जो उपनिवेश लगभग समाप्त हो गए हैं। अब भारत, चीन व अन्य विकासशील देश भी विनिर्मित वस्तुओं के व्यापार में महत्वपूर्ण हो गए हैं। अगर हम IT field में देखें तो भारत अनेक विकसित देशों से आगे चल रहा है। अब हम बात करते हैं व्यापार संतुलन की। तो दुनिया का हर देश ही कुछ वस्तुओं का निर्यात करता है और कुछ का आयात करता है और किसी भी समय अवधि में आयात निर्यात के बीच मूल्यों का जो अंतर होता है हम उसी को ही व्यापार संतुलन कहते हैं कि व्यापार संतुलन अनुकूल कब होगा और प्रतिकूल कब होगा। जो अनुकूल व्यापार संतुलन है इसके हम धनात्मक भी कहते हैं। इसमें हमारी जो वस्तुएँ आयात की जाती हैं यानी कि मंगाई जाने वाली जो वस्तुएँ हैं वो कम होती हैं और निर्यात की जाने वाली जो वस्तुएँ हैं उनका मूल्य अधिक होता है। इसको हम धनात्मक या आ, हमारा अनुकूल व्यापार संतुलन कहते हैं। इसके विपरीत जो हमारा प्रतिकूल व्यापार है या फिर इसको हम क्या कह सकते हैं, ऋणात्मक व्यापार संतुलन भी कह सकते हैं। इसमें निर्यात की जाने वाली वस्तु की अपेक्षा आयात की जाने वाली वस्तु का मूल्य ज़्यादा होता है। इसको हम प्रतिकूल व्यापार संतुलन कहते हैं। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रकार की बात करते हैं तो इसमें दो हैं, द्विपक्षीय। द्विपक्षीय व्यापार दो देशों के बीच वस्तुओं की आयात निर्यात होता है, इसको हम द्विपक्षीय व्यापार कहते हैं। जबकि बहुपक्षीय में वस्तुओं और सेवाओं का आयात जो निर्यात होता है वो अनेक देशों के बीच में होता है। इसको हम अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के हम कह सकते हैं द्विपक्षीय और बहुपक्षीय में बांटा जा सकता है। मुक्त व्यापार की स्थिति, मुक्त व्यापार की स्थिति क्या होती है? जब हम अर्थव्यवस्थाओं को अन्य देशों के लिए व्यापार के लिए खोल देते हैं तो उसको हम मुक्त व्यापार कहते हैं। इसे व्यापार का उदारीकरण के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर हम देखें कि मुक्त व्यापार कब संभव हो पाता है, जब सीमा शुल्क हमारे जो है, जो सीमा शुल्क लगाया जाता है वो हमारा बिल्कुल ही कम कर दिया जाए और अवरोध बिल्कुल समाप्त हो जाए। और उदारीकरण की वजह से जो दुनिया भर की वस्तुएँ और सेवाएँ हैं आज वो घरेलू उत्पादों से कम प्रतिस्पर्धा कंपटीशन कर रही हैं। और अगर हम वैश्वीकरण की बात करते हैं और मुक्त व्यापार की या फ्री ट्रेड की हम बात करते हैं तो विकासशील देशों को समान अवसर प्राप्त नहीं हो पा रहे हैं। और विकासशील देशों पर कई इस तरह की शर्तें लागू की जाती हैं कि उनका जो घरेलू उत्पाद है वो वो बिल्कुल ही जो उद्योग हैं वो नष्ट हो जाते हैं और उनकी अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुँचता है। और जो बेहतर है, जहाँ पे अच्छी सक्षम परिवहन प्रणाली होती है, इससे वो तेज़ स्पीड से अपनी वस्तुओं को दूसरे देशों में पहुँचा सकती हैं और उनकी लागत भी कम आती है। इसलिए जो धनी राष्ट्र धनी राष्ट्र हैं वो बाज़ार में और किसी का जो अगर हम देखें उनका कंपटीशन होता है और वो फ़ायदे में रह जाते हैं। अगर हम देखते हैं देशों को डंप की गई वस्तुओं को भी सतर्क रहने की ज़रूरत होती है। वो क्या करते हैं कि कम कीमत पे हमें ऐसी वस्तुएँ प्रदान कर देते हैं जिससे हमारे देश में डंपिंग डंप की हो जाती है और घरेलू जो है हमारा पर्यावरण है हमारे देश का उसको नुकसान पहुंचाते हैं। तो आज की क्लास बच्चों इतनी ही है और इसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट टू के अंदर विश्व व्यापार संगठन के बारे में पढ़ेंगे। और विश्व व्यापार संगठन के अलावा जो अंतर्राष्ट्रीय अन्य प्रमुख जो प्रादेशिक व्यापारिक समूह हैं उनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। धन्यवाद।